Hello students, from St.Norbert Senior Secondary School Damoh, I am your Hindi teacher of class UKG. Students, today I am welcoming to you all in this video session. आज हम हिंदी में नया पाठ, पाठ बारह, अनुस्वार। बच्चों, अनुस्वार किसे कहेंगे? अम की मात्रा वाले शब्द। अम की मात्रा कैसे? आ अनार के ऊपर एक बिंदी लगाएं जिसे हम अम कहते हैं। इसे अनुस्वार भी कहा जाता है। इनके दो प्रश्नों का पहला प्रश्न आप देख ही पा रहे हैं, अक्षर व मात्रा मिलाकर लिखिए, और प्रश्न दूसरा है बच्चों आपका, चित्र देखकर उनके नाम बताइए। तो इन दोनों प्रश्नों का अध्ययन हम करेंगे। तो शुरू करते हैं अपने पहले प्रश्न से। बच्चों यहाँ देखिए, आपका पहला प्रश्न है अक्षर व मात्रा मिलाकर लिखिए। इसमें देखेंगे आप कि कैसे हमने अम की मात्रा वाले अक्षरों और मात्रा को मिला करके नया शब्द बनाया है। देखिए यहाँ पर र ऊपर बिंदी और ग, रंग। कैसे बनेगा रंग? रंग। और यहाँ देखिए ह ऊपर बिंदी हन और स, हंस। ये है हंस। और श ऊपर बिंदी शंख और ख, शंख। बच्चों क्या बनाइए? शंख। इसके बाद है झ में ऊपर बिंदी झंड, डा में आ की मात्रा डा, एक साथ बनेगा झंडा। अब हम अगला देखेंगे नंबर फाइव, प ता में ऊपर बिंदी तंग और ग, पतंग। बच्चों क्या बनाइए? पतंग। अगला है ब ऊपर बिंदी बन, द और र, बंदर। मिलाकर क्या पढ़ेंगे बच्चों? बंदर। और इसके बाद देखेंगे नंबर सेवन, अ में ऊपर बिंदी अंग। बच्चों ये कौन सा अक्षर है? यही वाला जो हम पढ़ रहे हैं पाठ। अ ऊपर बिंदी अंग, गा में बड़ू की मात्रा गु और र, अंगूर। क्या बनेगा ये मिलाकर? अंगूर। और नेक्स्ट हम देखते हैं ब ऊपर बिंदी बन, दा में बड़ू की मात्रा दू और क, बंदूक। बच्चों ये क्या बना? बंदूक। तो इसी तरह से हमने देखा कि रंग, हंस, शंख, झंडा, पतंग, बंदर, अंगूर और बंदूक, ये रहे कुछ शब्द जो अम की मात्रा वाले हैं। आइए हम अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। बच्चों यहाँ देखिए, ये है आपका अगला प्रश्न। ये है चित्र देखकर उनके नाम बताइए। तो जैसे कि आप चित्र देख के ही समझ गए होंगे कि ये है झंडा। बच्चों क्या है ये? झंडा। लिखेंगे कैसे? झा के ऊपर अम की मात्रा, डा में आ की मात्रा डा, झंडा। अब है ये दूसरा चित्र है पतंग। बच्चों आपको पतंग उड़ानी आती है? अगर नहीं आती है तो आप सीखना, पतंग उड़ाना अच्छा होता है। इसे हम लिखेंगे कैसे? प ता के ऊपर बिंदी और ग, पतंग। नेक्स्ट है बच्चों, ये है एक शंख का चित्र। शंख लिखेंगे कैसे? श शक्कर के ऊपर अम की मात्रा और ख, शंख। नेक्स्ट है अंगूर। अंगूर खट्टे मीठे, इसे लिखेंगे कैसे? आ के ऊपर बिंदी अंग, गा में बड़ू की मात्रा और र, अंगूर।
नेक्स्ट हमारा लास्ट पिक्चर है। ये क्या दिखाई दे रहा है आपको? हाँ, ये बंदूक है। तो बंदूक कैसे लिखेंगे? बा के ऊपर।